नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे देश का लोग प्रिया चैनल एग न्यूस टुड़े दुनिया को बचवाने के लिए विश पीने वाले भोले नाथ जिनका महा पर्व यानी के महा शिवरात्री आज पूरे देश में धूम धाम से मनाये जो आ रहा है लेकिन यूपी के सबी शिवालेओं में सुभा से ही भक्त जराबिशेक कर मननत माग रहे हैं शिवरात्री के पर्व पर एक ऐसे शिवलिंग के बारे में आज हम आपको बताने जो आ रहे हैं जिसे महमोद गजनवी ने कई बार तोड़ने की कोशिश की थी जब शिवलिंग नहीं टूटा तो इस पर उर्दू में कलमा तक लिखवा दिया यह शिवलिंग गोरखपुर के खजनी इलाके में सस्यतिवारी गाउं में हैं जहां पर इन्हें जारखंडी शिव भी कहा जाता है मानिता है कि यह शिवलिंग 1000 साल से भी जादा पुराना है शिवलिंग पर दो पंक्तिया उर्दू में खुदी हुई है पहले पंक्ति में लिखा है या अल्ला और दूसरी पंक्ति में खुदा हुआ है ला इलाह इल्लाला हालाकि लोगों को यहां पूजा करने से रोकने की गजनवी के साज़िश काम नहीं आई कलमा खुदा होने के बावजूद यहां लोगों क्यास था कम नहीं हुई आज भी यहां विदिवत पूजा के लिए लंबी लंबी लाइने लगती है मंदिर का पंडित और गाओ के बुजर्ग भी इस मानिता की तरदी करते हैं इस मंदिर को लेकर वहां के वुजर्ग बताते हैं कि यहां का इतिहास काथी जाडा पुराना है और साथ ही साथ ऐसा शिवलिंग पूरे भारत में कहीं भी और नहीं है उन्होंने बताये कि कलमा लिखे शिवलिंग पर घी का लेब जितना लगाया जाता है शिवलिंग उतना जादा चमकने लगता है इस मंदिर की विशेशता को लेकर यहां के स्थानिया लोगों ने कहा कि शिवलिंग पर कई बार लोगों ने एक विशेलिस साप को फन फैलाई बैटे हुए भी देखा है लेकिन जैसे ही कोई भक्त भगवान बोलेनात की पूजा के लिए आता है साप वहां से चरा जाता है और किसी को कोई नुकसान भी नहीं पहुचा था इस विशेश शिवलिंग वाले मंदिर को लेकर गाउ की लोगों का दावा है कि अगर पुरातात्व विभाग मंदिर के आसपास की खुदाई करे तो निश्चत तोर परितिहास से जुड़े और साक्ष मिलेंगे क्योंकि गजनवी ने यहां लूट की नियत से आकरवन कर मंदिर को तोड़ा था वही लोगों ने कहा है कि मंदिर को तोड़े जाने के बाद भी उस समय लोगों ने यहां पूजा जौरी रखी और उनकी भगवान भोले नात के इस मंदिर में असीम आस था साल उस से बरकरा है इस मंदिर को लेकर एक और कहानी काफी प्रचरित है कि वहां एक ऐसा पोखर है जहां मल राजा ने आकर असनान किया था और उन्हें कुछ रोग से हमेशा के लिए मुक्ति मिल गए थी आज भी वहां लोग अपने रोग को ठीक करने के लिए पोखर में नहाते हैं और दा है और उस्टोडे है